नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों UPSSSC ANM अन्य भर्ती नियुक्ति पर कोई सवाल नहीं। मुख्यमंत्री जी पाँच लाख से ज़्यादा लोगों को पारदर्शी तरीके से नौकरी, माननीय मुख्यमंत्री श्री योगी आदित्यनाथ, उत्तर प्रदेश सरकार। मुख्यमंत्री जी कह रहे हैं पाँच लाख से ज़्यादा लोगों को पारदर्शी तरीके से नौकरी दी गई। केंद्रीय पात्रता परीक्षा नौ जनवरी से सात फरवरी तक। UP TGT PGT महत्वपूर्ण। आज की अन्य महत्वपूर्ण खबरें दोस्तों, और इसमें जो बता रहा हूं दोस्तों रियल ऑथेंटिक अपडेट आप लोग को बता रहा हूं। वीडियो को सबसे पहले एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए तो दोस्तों सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। चलिए अपडेट की तरफ बढ़ रहे हैं दोस्तों। इस समय मुख्यमंत्री जी मुंबई में हैं। इस समय जो है नए भारत के नए उत्तर प्रदेश में बढ़ा निवेशकों का भरोसा। मुख्यमंत्री जी निवेश जुटाने मुंबई पहुंचे सीएम, प्रवासी प्रदेशवासियों के साथ किया संवाद। आप देख सकते हैं मुंबई से खबर है दोस्तों। अमर उजाला, उत्तर प्रदेश को एक ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था बनाने का लक्ष्य लेकर देश की आर्थिक राजधानी पहुंचे मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने बुधवार को प्रवासी उत्तर प्रदेश प्रदेशवासियों से संवाद किया। उन्हें प्रदेश में निवेश के लिए प्रोत्साहित करते हुए कहा कि उत्तर प्रदेश आपका अपना प्रदेश है। उसके साथ दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं योगी आदित्यनाथ ने महाराष्ट्र के राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी से मुलाकात भी की और योगी से मिले अक्षय कुमार जी, फिल्म सिटी को लेकर चर्चा भी हुई दोस्तों। और आज करेंगे रोड शो की शुरुआत। जो सबसे अच्छी बात है वो यहाँ पर बताने जा रहा हूँ। यहाँ से देख सकते हैं दोस्तों पाँच लाख से ज़्यादा लोगों को पारदर्शी तरीके से नौकरी मिली। योगी ने कहा कि बीते साढ़े पाँच साल में चयन आयोग ने चयन आयोग में अनावश्यक हस्तक्षेप को बंद किया गया, उन्हें स्वायत्तता दी लेकिन जवाबदेही भी तय की। इसका परिणाम यह हुआ कि पाँच लाख से ज़्यादा युवाओं को सरकारी नौकरी मिली, लेकिन नियुक्ति पर भी सवाल नहीं उठे। अब नियुक्ति में दोस्तों नौकरी तो मुख्यमंत्री जी ने कहा कि ठीक है नौकरी तो हमने दे दिया, लेकिन जो नियुक्ति है नियुक्ति की नियुक्ति का सवाल ही नहीं उठा रहे हैं। जैसे UPSSSC ANM समेत बहुत सी लंबित भर्तियां पड़ी हुई हैं, जिनका काम ये हुआ था कि सौ दिन की कार्य योजना में शामिल किया गया है। दोस्तों मैं उस भर्ती की बात कर रहा हूं जो अभ्यर्थी इस समय काफ़ी चिंतित हैं, टेंशन में हैं और मानसिक पीड़ा से जूझ रहे हैं, जबकि भर्ती में कोई रुकावट नहीं, उसके बाद भी नियुक्ति नहीं दी जा रही है। भर्ती अपने अंतिम चरण पर है दोस्तों।
और हर भर्ती पारदर्शिता और सूचिता के साथ हुई, इससे युवाओं का विश्वास सरकार पर बढ़ा। यही कारण है कि सैंतीस साल बाद कोई सरकार लगातार दूसरी बार चुनी गई। चलिए अच्छी बात है मुख्यमंत्री जी, आपने जो कहा ठीक है, लेकिन जो भर्तियां का नियुक्ति पत्र है उसको सो दिलाने में जो है थोड़ा जल्दी किया जाए। अगले अपडेट की तरफ बढ़ते हैं। 9 जनवरी से 7 फरवरी के बीच केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा देश के 211 शहरों में सीबीटी मोड में आयोजित होगी परीक्षा। डाउनलोड कर सकते हैं प्रवेश पत्र ताकि परीक्षा की तारीख आपस में ना टकराए दोस्तों। और यहाँ से देख सकते हैं दोस्तों, केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा में 9 जनवरी से 7 फरवरी के बीच देश के 211 शहरों में आयोजित की जाएगी। अभ्यर्थी सीटीईटी की वेबसाइट से जाकर प्रवेश पत्र डाउनलोड कर सकते हैं। अगली बात कर लेते हैं दोस्तों अपडेट की। टीजीटी पीजीटी में पद बढ़ाने को आज से क्रमिक अनशन। चयन बोर्ड ने चार हज़ार एक सौ तिरसठ पदों पर भर्ती के लिए जारी किया है विज्ञापन। विज्ञापित पदों में तदर्थ शिक्षकों के पद शामिल किए जाने की मांग है। प्रशिक्षित स्नातक टीजीटी व प्रशिक्षित संवर्ग पीजीटी भर्ती 2022 में महज चार हज़ार एक सौ तिरसठ रिक्त पदों का विज्ञापन जारी किए जाने का प्रतियोगी छात्र उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड का विरोध कर रहे हैं। उनका कहना है कि प्रदेश भर में अशासकीय सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालयों में सहायक अध्यापक एवं प्रवक्ता के पद बड़ी संख्या में रिक्त हैं। तदर्थ शिक्षकों के करीब बाईस हजार पद रिक्त बताते हुए इसे शामिल करने किए जाने की मांग कर रहे हैं। और दोस्तों अगली बात बहुत अच्छी अपडेट है। निदेशालय शिफ्टिंग के विरोध में आज से होगा कार्य बहिष्कार। प्रयागराज से लेकर लखनऊ तक दो दिन के लिए होगी कलमबंद हड़ताल। उच्च शिक्षा निदेशालय को लखनऊ शिफ्ट किए जाने के विरोध में निदेशालय कर्मचारी मिनिस्ट्रियल संघ उत्तर प्रदेश ने दो दिन कलमबंद हड़ताल का निर्णय लिया है। बुधवार को हुई संघ के सामान्य सभा में तय हुआ कि पाँच एवं छः जनवरी को सभी कर्मचारी निदेशालय आएंगे, लेकिन शासकीय कामकाज ठप रहेगा। क्योंकि दोस्तों शिक्षा निदेशालय का स्थानांतरण इलाहाबाद मतलब प्रयागराज से लखनऊ किया जा रहा है। अब काफ़ी जो है दोस्तों कार्यालय जो है इलाहाबाद से सॉरी प्रयागराज से जो है, पहले इलाहाबाद था दोस्तों, अब प्रयागराज नाम पड़ गया, प्रयागराज से लखनऊ स्थानांतरित करने का जो है विचार किया जा रहा है। अब देखिए शुरुआत हो गई है। यहाँ पर भी देख सकते हैं हर समाचार पत्रों में दिया है, शिक्षा सेवा चयन आयोग के मुख्यालय के लिए होगा संघर्ष, और सब यही तो मुख्यालय क्यों नहीं दोस्तों। देखिए यह ये सभी बात हो रही, चयन बोर्ड मुख्यालय बनाने की मांग भी हो रही है। उसके साथ बात कर लेते हैं Amar ujala job alart की। Amar ujala job alart में दोस्तों देखिए देख सकते हैं एम्स में मौके हैं सीनियर रेजिडेंट के पद पर दोस्तों। इच्छुक अभ्यर्थी इकतीस जनवरी तक ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। एडीए में ग्रेजुएट के लिए अवसर है, चौदह पद हैं दोस्तों। असिस्टेंट व स्टेनोग्राफर के खाली पद हैं और इसमें अभ्यर्थी ग्यारह जनवरी तक ही ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं।
और इसके ग्यारह जनवरी तक दोस्तों इसमें दिया गया है। बीआरओ में युवा करें आवेदन, पाँच सौ सड़सठ पद है। रेडियो मैकेनिक ऑपरेटर संचार व अन्य पद रिक्त हैं। इच्छुक अभ्यर्थी तेरह फरवरी तक ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। दोस्तों जितनी अपडेट रही जो आप लोग को बता दिया हूँ, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, चैनल पर नए सब्सक्राइब दोस्तों जरूर कर लीजिएगा और एक लाइक करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।